Appendix हमारे पेट में आंत के बीच का हिस्सा होता है, जिसे अपेंडिसाइटिस भी कहते हैं। Appendix पेट के दाईं तरफ़ नीचे की ओर होती है। इसमें अगर इन्फेक्शन हो जाए तो सूजन आ जाती है, जिससे दर्द होने लगता है। और जैसे जैसे सूजन बढ़ती है, ये दर्द भी बढ़ता जाता है। अगर इसके लक्षणों को पहचान कर समय रहते ही उपाय कर लिया जाए तो इससे छुटकारा पाया जा सकता है। Appendix के उपचार के लिए देसी नुस्खे बहुत ही कारगर होते हैं। आज मैं आपको कुछ देसी घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊँगी, पर उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही के बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मेथी दाना। एक कप पानी में दो छोटे चम्मच मेथी डालकर पानी को उबालें। इसके बाद इस पानी को दिन में एक बार पिएँ। खाने में भी मेथी दाने का प्रयोग करें, इससे दर्द और सूजन दूर होती है। नींबू। नींबू दर्द, अपच और कब्ज से राहत दिलाता है। यह विटामिन सी से भरपूर है, इसलिए यह इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। इसका सेवन करने के लिए एक नींबू निचोड़कर उसमें कच्चा शहद मिलाकर इस मिश्रण को दिन में कई बार लें। ऐसा कुछ हफ्तों तक लगातार करें, इससे आपको लाभ होगा। तुलसी। यदि appendix के रोगी को हल्का बुखार भी आता है तो तुलसी उसे कम कर सकती है। साथ ही यह अपच और गैस को भी कम करती है। बुखार दूर करने के लिए एक मुट्ठी तुलसी के पत्ते, एक छोटा चम्मच अदरक और एक कप पानी को आधा होने तक धीमी आंच पर उबालें। इस चाय को दिन में दो बार कई दिनों तक पिएं। Appendix के अन्य लक्षणों को दूर करने के लिए आप रोजाना तुलसी की तीन से चार पत्तियों को भी चबाकर खा सकते हैं। पुदीना, यह अंदर की गैस, मतली और चक्कर जैसे लक्षणों को दूर करता है। यह appendix के दर्द को भी ठीक करता है। इसका सेवन करने के लिए पुदीने की चाय तैयार करते हैं। इसके लिए एक चम्मच ताजी पुदीने की पत्तियों को एक कप खोलते पानी में 10 मिनट तक उबालें। इसे छानकर इसमें कच्चा शहद मिलाएं और फिर इसे हफ़्ते भर में दो या तीन बार रोजाना पिएं। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। आज के लिए बस इतना ही। अगली बार एक और वीडियो के साथ आऊँगी। तब तक के लिए निरोगी रहने के इन उपायों को अपनाते रहिए। धन्यवाद।